हेलो स्टूडेंट्स, आज हम limits समझेंगे कि limits क्या होती है। देखिए, limit जो होता है वो बहुत ही एक इम्पोर्टेंट चैप्टर है, वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर, और इसके यूजेस हमें फिजिक्स में भी मिल सकते हैं, मैथमेटिक्स में तो है ही, ठीक है। और ये limit are used for defining continuity, derivative and integral in calculus. तो ये limit के इतने सारे यूजेस होते हैं, ठीक है। ये कंटिन्यूटी, डेरिवेटिव, इंटीग्रल तो हम हमारे ट्वेल्थ के सिलेबस में आगे पढ़ेंगे, ठीक है। अभी हमें इलेवेंथ में limit है, तो अभी हम समझते हैं कि limit क्या होती है, ठीक है। इससे पहले हम एक चीज़ को समझ लें कि limit के सम सॉल्व करते वक्त हमें ये इस चीज़ इसके अक्रॉस बार बार आना पड़ेगा। अब इसका मतलब क्या है कि x अप्रोचेस टू वन, ठीक है, और क्या बोल सकते हैं हम, x टेंड्स टू वन, ठीक है। इस, इस एरो का मतलब क्या है कि x अप्रोचेस वन या x टेंड्स टू वन, दोनों ही चीज़ें क्या है, सेम। जैसे सपोज करा हमने एक नंबर लाइन, ठीक है, ये ज़ीरो हुआ, ये वन हुआ, ये टू हुआ, ये थ्री हुआ, ये फोर, ये माइनस वन, ये माइनस टू और ये माइनस थ्री। तो वन पर आने के हैं, एक तो ये रास्ता हुआ और एक ये रास्ता हुआ, ठीक है। तो इसे हम क्या बोलेंगे कि x is approaching towards one. अब x को वन पर अप्रोच करने के दो रास्ते, एक तो या तो इधर साइड से आ सकता है, ये x एक्सिस है आपकी, और x वन पर आने के दो रास्ते, एक तो या इधर साइड से आ सकता है और एक इधर साइड से आ सकता है। इसे क्या बोलेंगे हम, राइट हैंड साइड, और इसे हम बोलेंगे लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। तो इसका x टेंडिंग टू वन का मतलब है कि x जो है वो वन को अप्रोच कर रहा है, और वन को, को अप्रोच करने के दो रास्ते, या तो वो लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच करेगा या फिर वो राइट हैंड साइड से अप्रोच करेगा, ठीक है। इसी के साथ आ, हम एक, एक फंक्शन लेते हैं और आ, limits को समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है।
सपोज एक फंक्शन लिया हमने, f x is equal to x square minus nine upon x minus three. ठीक है, अब हम क्या करते हैं, इस फंक्शन में हम x की वैल्यू पुट करते हैं और उसके करस्पॉन्डिंग एफ एक्स की वैल्यू निकालते हैं। तो यहाँ पर मैं x पुट करता हूँ और उसके करस्पॉन्डिंग एफ एक्स की वैल्यू निकालता हूँ। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, x की जगह वन पुट करता हूँ। x की जगह वन पुट करा तो वन का square one, one minus nine is minus eight upon one minus two, one minus three is minus two. So यहाँ की वैल्यू आएगी फोर। ठीक है, x की जगह मैं टू पुट कर तो यहाँ पर वैल्यू आएगी टू स्क्वायर, हाँ फाइव। अगर मैं x की वैल्यू 2.5 पुट करता हूँ, 2.5 यहाँ पर वैल्यू पुट करूँगा तो यहाँ पर वैल्यू आएगी 5.5। 2.6 पुट करूँगा तो यहाँ पर वैल्यू आएगी 5.6। 2.7 पुट करा तो 5.7 आएगी। 2.8 पुट करा तो 5.8 आएगी। ये वैल्यू मैं पहले से कैलकुलेट कर चुका हूँ, इसलिए मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ। ठीक है, आप चेक भी कर सकते हैं उसकी वैल्यू पुट करके। अगर मैं 2.9 पुट करूँगा तो यहाँ पर आएगी 5.9, 2.99 पुट करूँगा तो यहाँ पर आएगी 5.99, 2.999 पुट करूँगा तो यहाँ पर आएगी 5.999। ठीक है, और मैं एग्जैक्टली 3 पुट कर दूंगा तो यहाँ पर आएगी ये वैल्यू, और इस फॉर्म को हम बोलते हैं इन डिटर्मिनेंट फॉर्म। ठीक है, इसको हम बोलेंगे इनडिटर्मिनेंट फॉर्म। ये होता ही है इनडिटर्मिनेंट, हम क्या बोलेंगे, ये होता ही है इनडिटर्मिनेंट फॉर्म। ठीक है, अगर मैं 3 से थोड़ी बड़ी वैल्यू लेता हूँ 3.1, तो इसकी वैल्यू आएगी 6.1। 3.101 लूँगा तो इसकी वैल्यू आएगी 6.01। 3.001 लूँगा तो 6.001, 3.0001 तो यहाँ पर वैल्यू आएगी 6.001। ठीक है, अब इस पूरी प्रोसेस का हम मतलब क्या निकालना चाहते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। अगर हम एग्जैक्टली 3 पर वैल्यू देखें तो इस फंक्शन की एग्जैक्टली 3 पर वैल्यू क्या है, ज़ीरो बाय ज़ीरो, और ये क्या होता है? अनडिटर्मिनेंट फॉर्म। ये होता है अनडिटर्मिनेंट या इनडिटर्मिनेंट फॉर्म बोल सकते हैं हम, इनडिटर्मिनेंट फॉर्म। ठीक है, इस वैल्यू पे हम इसकी वैल्यू कैलकुलेट नहीं कर पाएँगे, तो हम इस थ्री, जैसे हम इसमें थ्री पुट करा तो थ्री पे इसका इनडिटर्मिनेंट फॉर्म आया, तो हम थ्री पे इसकी वैल्यू कैलकुलेट नहीं कर पा रहे। ठीक है, फिर भी हम जानना चाहते हैं कि जब वो फंक्शन थ्री, जब वो वेरिएबल x पर पहुँच रहा है तो वो फंक्शन क्या वैल्यू अप्रोच करेगा। ठीक है, उसी को हम limit के थ्रू निकालते हैं। ठीक है, अगर हम चाहते हैं कि इसकी लिमिटिंग वैल्यू निकालना चाहते हैं कि x जब थ्री पर पहुंचेगा तो उसकी वैल्यू क्या आएगी। ठीक है, अब थ्री पर पहुँचने के कितने तरीके हैं? दो तरीके हैं, या तो वो राइट हैंड साइड में पहुंचेगा या फिर लेफ्ट हैंड साइड से पहुंचेगा। राइट हैंड साइड मतलब ये थ्री है, तो या तो वो इधर से पहुंचेगा और या इधर से पहुंचेगा। इधर से पहुंचेगा तो ये वैल्यू रहेगी वो थ्री से थोड़ी सी छोटी रहेगी, और इधर से पहुंचेगा तो ये वैल्यू क्या होगी, थ्री से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू होगी। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, लेफ्ट हैंड साइड limit निकालने के लिए ये वैल्यू हम इस limit में पुट करते हैं। ठीक है, तो देखते हैं क्या होता है। Limit x tends to three x square minus nine upon x minus three. ठीक है, अब x के क्या पुट करेंगे हम, थ्री माइनस एच, तो limit h tends to zero और यहाँ पर क्या आ जाएगा, थ्री माइनस एच का स्क्वायर माइनस नाइन अपॉन ये कितना हो जाएगा, three minus h minus three. Limit h tends to zero nine plus h square minus six h upon minus h minus nine. ठीक है, ये नाइन से ये नाइन कैंसिल हो गया और यहाँ पर आया h into h minus six upon minus h. ये h से ये h कैंसिल हुआ तो इसकी वैल्यू क्या है, h minus limit h tends to zero h minus six. तो जब हम h is equal to zero put करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, सिक्स। ठीक है, तो ये क्या बता रहा, जब, जब वो, अ, वेरिएबल जो है थ्री को अप्रोच करेगा, जब उस तरफ ये फंक्शन सिक्स को अप्रोच करेगा। ठीक है, अब हम इसकी राइट हैंड साइड की भी limit निकालेंगे तो भी वो किसके बराबर आएगा, सिक्स के बराबर। देखिए वो भी देख लेते हैं आप, limit x tends to three, अब राइट हैंड साइड से ले रहे हैं तो वो x की वैल्यू थ्री से कुछ बड़ी होगी। ठीक है, तो x square minus nine upon x minus three, इसे पुट करा, limit h tends to zero, यहाँ पर आ जाएगा थ्री प्लस एच का square minus nine upon three plus h minus three, इससे ये कैंसिल हुआ, limit h tends to zero, यहाँ पर आया nine plus h square plus six h minus nine upon h, इससे ये कैंसिल हुआ। अगेन हम limit निकालेंगे तो उसकी वैल्यू कितनी आएगी, h into h plus six by h, ये h से h कैंसिल, और h की वैल्यू जीरो पुट करी तो इसकी भी वैल्यू क्या आई, सिक्स। ठीक है, तो ये वेरिएबल राइट हैंड साइड और, अ, लेफ्ट हैंड साइड दोनों से हम अब थ्री पे अप्रोच करेगा तो फंक्शन की वैल्यू कहाँ पर आएगी, सिक्स पे, और एग्जैक्टली थ्री पर क्या होगा, अनडिटरमिनेट फॉर्म। ठीक है, और इसका हम ग्राफ बनाना चाहे तो कैसा बनेगा वो भी देखिए आप। ठीक है, ये वन, ये टू और ये थ्री। थ्री पर हाँ, ये सिक्स है, थ्री पर ये अनडिफाइंड है। ठीक है, और थ्री से छोटा कम होगा तो सिक्स वैल्यू आएगी और थ्री से थोड़ा बड़ा होगा तो भी सिक्स वैल्यू आएगी। ठीक है, और ये कुछ ऐसा बनेगा। इसका मतलब है कि यहाँ पर अनडिफाइंड है फंक्शन, यहाँ पर कुछ वैल्यू नहीं है उसकी। ठीक है, तो ये किसका ग्राफ है, f x of x square minus nine by x minus three. ठीक है, यहाँ पर हमें वैल्यू पता नहीं है।
ठीक है, और अगर हम आ, कोई फंक्शन की limit निकाल रहे हैं तो दो कंडीशन, दो क्या तीन कंडीशन हो सकती है। पहली, left hand limit and right right hand limit exist, है ना, मतलब दोनों की limit कैलकुलेट कर रहे हैं तो वो आ रही है। Second, left hand limit is equal to right hand limit, अगर ये दोनों बराबर है तो limit एग्जिस्ट करेगी। Third, if left hand limit is not equal to right hand limit then limit does not exist. अब मैथमेटिकल फॉर्म में कैसा लिखेंगे हम, कोई limit है x is equal to a positive, मतलब a से थोड़ी बड़ी वैल्यू पे हम निकालना चाह रहे हैं एफ एक्स की, वो किसके बराबर आ रही है, limit x tending to a negative और एफ एक्स की। अगर ये दोनों बराबर आती है तो limit क्या करेगी, एग्जिस्ट। क्यों हम ऐसा लिखेंगे, क्योंकि a पर पहुंचने के दो तरीके हैं, ठीक है, और दोनों तरीके से अगर वैल्यू बराबर रहेगी तो ही क्या होगा, limit एग्जिस्ट। ये भी हो सकता है कि ए, ए पर हम वैल्यू कैलकुलेट कर रहे हैं, ए माइनस पे ये वैल्यू आई और ए प्लस पे ये वैल्यू आई, ठीक है, तो इस केस में limit डज नॉट एग्जिस्ट। ठीक है, इसका एक एग्जांपल ले लेते हैं, उससे आपको समझ में आ जाएगा। सपोज एक फंक्शन है mod of x minus one, ठीक है, तो ये फंक्शन लिया, अब x की वैल्यू ज़ीरो पे फंक्शन की वैल्यू निकालें तो f x is equal to mod of zero minus one by zero minus one is equal to mod of minus one by minus one. अब यहाँ मॉड है तो इसको पॉजिटिव करने के लिए हमको एडिशनली माइनस साइन लगाना पड़ेगा, तो इसकी वैल्यू कितनी आई, minus one, f of zero पे माइनस वन। अब f of one point zero point five पे निकाल देते हैं, ठीक है, तो f of zero point five पे निकालेंगे तो यहाँ आएगा zero point five minus one by zero point five minus one, तो ये कितना आएगा, ये भी आएगा कुछ ऐसा ही माइनस और minus zero point five by minus zero point five, ठीक है। तो इसकी भी वैल्यू कितनी आएगी, वन। ज़ीरो पॉइंट फाइव पे भी माइनस वन और ज़ीरो पॉइंट नाइन निकालेंगे तो भी माइनस वन आएगी, ठीक है। और हम जब ज़ीरो पुट करेंगे, x की वैल्यू वन पुट करेंगे तो ये अनडिटरमाइंड फॉर्म आएगा, और उससे बड़ा वैल्यू पुट करेंगे तो इसकी वैल्यू आएगी वन, इससे बड़ा पुट करेंगे तो भी क्या वैल्यू आएगी, वन, ठीक है। तो इसका ग्राफ देखें तो कैसा बनेगा, ये वन पे अनडिफाइंड है और इसकी वैल्यू अलग-अलग आ रही है, यहाँ पर प्लस वन आ रही है और यहाँ पर माइनस वन आ रही है। So left hand limit is not equal to right hand limit, so limit does not exist, ठीक है। तो इसका ओवरऑल कंक्लूजन क्या निकला, हमें, अ, limit, limit की डेफिनेशन क्या लिखेंगे हम, वो आप देखिए। So a limit is the value that a function approaches as the input approaches some value, ठीक है। और उसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं हम, ऐसे। ये जो, अ, इनपुट है वो कुछ वैल्यू ए पर अप्रोच कर रहा है और उस टाइम पे वो फंक्शन किस वैल्यू पे अप्रोच कर रहा है उसको हम क्या बोलते हैं, limit. और फंक्शन उस वैल्यू पे अनडिफाइंड हो, अनडिफाइंड, क्योंकि वो डिफाइंड रहेगा तो हमें तो कैलकुलेट करने की कुछ ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। और अप्रोच करने के दो तरीके होते हैं, या तो ए पर वो पॉजिटिव साइड से अप्रोच करे और नेगेटिव साइड से अप्रोच करे। पॉजिटिव साइड कौन सी होगी, ये वाली, और नेगेटिव साइड कौन सी होगी, ये वाली, ठीक है। इस, इस limit को बोलते हैं हम राइट हैंड limit, इसको बोलते हैं हम left hand limit. If Left hand limit is equal to right hand limit, मतलब limit x tending to a negative is equal to limit x tending to a positive is equal, then limit exist, if not then limit do not exist. ठीक है, तो ये limit का एक छोटा सा, अ, इंट्रोडक्शन हुआ और इसके बाद हम इसके, अ, अच्छे वाले थोड़े क्वेश्चंस करेंगे ताकि आपको और ज़्यादा ये अच्छे से और इलेबोरेटिव वे में, अ, क्लियर हो जाए ये सब चीज़ें। ठीक है, आपको वीडियो पसंद आया तो आप लाइक कीजिए और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा।